नमस्कार दोस्तों स्वागत है एक बार फिर से हमारे यूट्यूब चैनल सरकारी एक्जाम वाला में दोस्तों हमारे चैनल पर आपको विभिन प्रकार की कंप्टिटिव एक्जाम से रिलेटिड बेस्ट कंटेंट आपको मिल जाता है तैयारी करने के लिए इसलिए आप अगर पहली बार हमारी वीडियोज को देख रहे हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें और पहला आइकन को जरूर दवा दें वीडियो अगर लगता है काम की है तो लाइक जरूर करें और साथ ही दोस्तों में जरूर सेर कर दें दोस्तों आज की जो वीडियो है डिपेंड है हमारी आधारित है पेडागोगी सीरीज ये इस सीरीज का छटा पार्ट है पहला प्रेसन लेते हैं आधार आयू निम्न में से किसके मापन से सम्बंदित है आधार आयू निम्न में से किसके मापन से सम्बंदित है औowan नमर तीन आधार आयू जो होती है वो बुद्धी से सम्मन्दित होती है बुद्धी जो है आधार आयू और मान्सिक आधार आयू यानि वास्त्विक आयू chronological age वास्त्विक आयू के सम्मी करण में बुद्धी लब्धी ज्यात की जाती है इसका सूत्र बुद्धी लब्धी बरावर होता है आधार आयू यानि mental age multiply hundred और upon वास्त्विक आयू यानि chronological age इसे William Easter ने दिया था यह जो फॉर्मूला है IQ का IQ equal to mental age ma upon ca multiply hundred इसका जो फॉर्मूला है यह Easter नाम के वैज्यानिक ने दिया था और 1912 में दिया गया था इससे हम intelligence क्यूसेंट यानि बुद्धी लब्धी को माप सकते हैं या निकाल सकते हैं अगला प्रसन लेते हैं अगला प्रसन है शिक्षक द्वारा कक्षा में डाट पढ़ने पर छात्र यदि घर आकर अपनी छोटी बहन पर गुस्सा इजहार करता है तो यह किसका उधारन है प्रसन को समझने की जरूरत है रुपानतर का उप्षन 4 प्रतिक्रिया का तो सही उतर है उप्षन नमबर ए उप्षन नमबर दो यह उधारन होगा विस्थापन का विस्थापन क्या है इसके अंतरगत बालक अपने गुस्से या अन्य समवेग प्रतिक्रिया किसी अन्य पर उप्षन विस्थापन कर देता है इसको विस्थापन प्रतिक्रिया कहते हैं अगला प्रसन है निम्न में से कौन सीखने के सिध्धान से सम्बंदित है निम्न में से कौन सीखने के गैस्टाल्ड सिधान्थ से सम्मंदित है option नमर एक इसकिनार, option दो पावलो, option तीन थांडाइक, option चार कोहलर सही उतर है option नमर चार गैस्टाल्ड सिधान्थ या गैस्टाल्ड वाद जो है वो कोहलर से सम्मंदित है कोहलर ने गैस्टाल्ड वाद सिदान्त दिया था सीखने का कोहलर कौन थे कोहलर एवं कोप का सीखने से गैस्टाल्ड सिदान्त के अंतरगत आते हैं यानि सीखने का जो गैस्टाल वाद है गैस्टाल सिधान्त है कोहलर और कोपका से सम्मंदित थे जिनके द्वारा सूज का सिधान्त यानि इनसाइट थियोरी ओफ लर्निंग का पृतिपादन किया था इनसाइट थियोरी ओफ लर्निंग या सूज का सिधान्त कोहलर ने या कोहलर और कोपका द्वारा दिया गया था जिसे गैस्टाल सिधान्त सीखने के गैस्टाल सिधान्त के नाम से भी जाना जाता है अगला प्रेशन है इरोस सब्द किससे सम्मंदित है इरोस मेटफोन प्रेशन है इरोस सब्द किससे सम्मंदित है उप्षन एक मरण मूल प्रवरती से उप्षन दो जीवन मूल प्रवरती से उप्षन तीन भै मूल प्रवरती से उप्षन चार प्राकृतिक मूल प्रवरती से सही उतर है option number 2 इरोज सब्द का जो सम्मंध है वो G1 मूल प्रवर्ती से होता है याद रखें इसको Freud के अनुसार यानि Freud ने मूल प्रवर्तियों को मुख्यते दो भागों में बाटा था Freud ने कितनी मूल प्रवर्तियों को बताय था दो मूल प्रवर्तियों बताय थी यानि उन्होंने दो भागों में मूल प्रवर्तियों को बाटा है सबसे पहली प्रवर्ति है जीवन मूल प्रवर्ति और दूसरी है मृत्यू मूल प्रवर्ति जीवन मूल परवर्ति को इरोज कहते हैं और मृत्यू मूल परवर्ति को थैना टॉस कहते हैं धान रखें फ्राइड ने मूल परवर्तियों को दो भागों बाटा था जीवन मूल परवर्ति और दूसरी है मृत्यू मूल परवर्ति जीवन मूल परवर्ती को इरोज के नाम से जाना जाता है जबकि मूल परवर्ती को ठाना टॉस के नाम से जाना जाता है अगला प्रेस्ण है एहम निर्देशित होता है एहम यानि एहम की जो भावना होती है वहें निर्देशित होता है किस से option 1 वास्त्विक्ता सिध्धान्त द्वारा, option 2 सुख के सिध्धान्त द्वारा, option 3 आदर स्वादी सिध्धान्त के द्वारा, option 4 सामानने सिध्धान्त के द्वारा, तो सही उत्तर है, एहम की जो भावना है वो वास्त्विक्ता के सिध्धान्त द्वारा निर्देशित होती है, एहम वास्त्विक्ता के सिध्धान्त द्वारा निर्देशित होती है जबकि इदम जो है पार्स्विक एक्षाओं द्वारा निर्देशित होती है और परा एहम की जो भावना है वो सामाजिक नियंत्रण का पिर्ति पादन करती है अती महत्पूर्ण प्रस्ण है, एहम वास्त्विक सिध्धान द्वारा निर्देशित की जाती है, जबकि इदम पार्स्विक पार्स्विक इच्छाओं को द्वारा और परा एहम सामाजिक नियंत्रन का पृतिपादन करती है, अगला प्रस्ण है, कालिसिस्टोकाइनिन, कालिसिस्टोकाइनिन एक हार्मोन होता है, जिसकी सूई यदी दे दी जाए किसी प्राणी में, तो क्या घटना घटित होगी औप्शन, एक मूर्क एवं प्यास दोनों में, माप कीजिए भूक और प्यास दोनों में ही व्रध्धी हो जाएगी कॉलिसिस्टो काइनिन के इस्तेमाल करने से option 2 भूक अधिक बढ़ जाती है option 3 भूक कम हो जाती है option 4 भूक और प्यास दोनों ही कम हो जाते हैं तो सही उत्तर है अगर हम किसी व्यक्तिव को colesistocinin हार्मोन का injection दे दें तो उसकी भूग suddenly कम हो जाती है colesistocinin के इस्तेमाल से अब colesistocinin एक हार्मोन है जिसकी सुई यदि किसी भी वक्ति को हम दे दें तो इससे उसकी भूग कम हो जाएगी decrease हो जाएगी अगला प्रस्ण है बुद्धी परिक्षण में एक 16 वर्स ये बच्चा पचित्तरंक लाता है किसी बुद्धी परिक्षण में 16 साल का जो बच्चा है पचित्तरंक लाता है तो उसकी मान सिकायू कितनी होगी सही उत्तर है इसका 12 वर्स होगी इसमें यहां से आप निकाल सकते हैं IQ वाले फॉर्मूला से MA बटे CA multiply by 100 अब यहां पर MA कितना है? 16 साल का बच्चा है तो CA तो 16 साल होगा और बच्चा 75 रंग प्राप्त करता है यानि IQ होगा 75 और MA हमको यहां से निकालना है और CA है 16 multiply 100 इस वाले फॉर्मूला से आप यहां से निकाल सकते हैं तो इसका आंसर आएगा 12 वर्स अगला प्रेस्ण है केंद्रिय तंत्री का तंत्र में होता है जो हमारा सरीर में जो केंद्रिय तंत्री का तंत्र है central nervous system जो होता है उसमें क्या सामिल होता है option 1 मस्तिस्क, option 2 सभियंग, option 3 मेरुदंड, option 4 मस्तिस्क एवं मेरुदंड तो सही उत्तर है हमारा जो तंत्री का तंत्र होता है उसको बनाते हैं मस्तिस्क और मेरुदंड मिलाकर बनाते हैं केंद्रिय तंत्री का तंत्र को मेरुदंड और मस्तिस्क, केंद्रिय तंत्री का तंत्र में मस्तिस्क और मेरुदंड मुख्य रूप से भूमी का निभाते हैं इन दोनों के संयुक्त ओप्रेशन से ही Central Nervous System का कारिय चलता है अगला प्रस्ण है मनोग्रसित बाध्धता विकिर्ती एक है यानि किस प्रकार की है एक समायोजन विकिर्ती है उप्षन दो मनोविच्छेदित विकिर्ती है उप्षन तीन चिंता विकिर्ती है उप्षन चार काय प्रूरूप विकिर्ती है तो सही उत्तर्थ है चिंता विकिर्ती है मनोग्रसित जो बाध्धता है वो एक चिंता विकिर्त विकिर्ती है इसको हम और अधिक रूप में जान सकते है मनोग्रस्तता एक ऐसी अवस्ता होती है जिसमें रोगी बरावर किसी अतार्किक एवं असंगत विचारों को ने चाहते हुए भी मन में दोहराते रहता है रोगी ऐसे विचारों की अंतरहींता एवं असंगता और अतार्किक स्वरूप को भली भाती समझता है और उनसे चुटकारा भी पाना चाहता है परंतु वह लाचार रहता है और विचार बार-बार उसके मन में आकर उसमें मानसिक असान्ति उत्पन करता रहता है अत्य यह एक चिंता विकिरती है जो मनोगरस्ता होती है हमारे अंदर सरीर में वो एक चिंता विकिरती का पुरकार होता है अगला प्रस्ण है पार्ट नमर शिक्स का यह अंतिम प्रस्ण है समू अचेतन का संप्रत्य किसके द्वारा दिया गया था समू हूँ या सामू हिक सामू हिक अचेतन का संप्रत्य किसके द्वारा दिया गया था option एक सकेनर ने option दो पावलोव ने option तीन फ्राइड ने option चार युग ने तो सही उत्तर है option नमबर चार सामूहिक अचेतन का संप्रत्य या सिधान्त युग द्वारा दिया गया था अब युग ने कहा थक कि अचेतना को दो भागों में बाटा था यूंग वैज्यानिक ने अचेतना को दो भागों में बाटा था ओप्सन एक होता है वैक्तिगत अचेतन या अचेतना दूसरा होता है सामूहिक अचेतना या अचेतन दोस्तो आज की इस वीडियों बस इतना ही ये अतियंत महत्पूर्ण प्रसंत थे अगर दोस्तो वीडियों अच्छी लगी है तो बिल्कुल लाइक कर दें और अपने दोस्तों में जरूर सेर कर दें और अगर पहली बार हमारी वीडियों को देख रहे हैं आप तो प्लीज चैनल सब्सक्राइब करके बैल आइकन को जरूर दबाएं मिलते हैं अगली वीडियों में धन्यवाद अपना कीमती समय देने के लिए और अपने जो फ्यूचर है उसको एक प्रॉपर दिसाद देने के लिए धन्यवाद